नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। दोस्तों आज जो आप लोगों के लिए अपडेट लेकर आया हूँ, आईटीआई की नौकरी की लेकर आया हूँ। मैंने आप लोगों को बोला ये कि जहाँ जहाँ पर आईटीआई की नौकरियाँ मुझे दिखेगी मैं आप लोगों के लिए उसकी जानकारी ज़रूर दूंगा, चाहे उसका क्राइटेरिया किसी भी प्रकार का आप लोगों का हो, क्योंकि बहुत बच्चे हैं जिनके पास इस तरीके के क्राइटेरियाज होते हैं, एक्सपीरियंस होते हैं, वो जो है उसके बेसिस पे अप्लाई कर सकते हैं। कुछ पोस्ट ऐसी है जिसमें आप सिंपल आईटीआई के बेस पे अप्लाई कर सकते हैं किसी भी ट्रेड से, उसमें किसी भी प्रकार का एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। इस वैकेंसी के बारे में मैं आपको बता तो रहा हूँ, लेकिन फ़ीस बहुत ज़्यादा है, दो हज़ार रुपये के आसपास फ़ीस एम्स ने रखी हुई है। एम्स भुवनेश्वर की साइड से ये वैकेंसी निकली है और एम्स में जब वैकेंसी निकलती है तो ये फ़ीस आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा रखते हैं। इसकी वजह से कंपटीशन थोड़ा सा कम हो जाता है। रीज़न, बड़ी मात्रा में बच्चे फ़ी की वजह से रह जाते हैं और फॉर्म को नहीं फिल करते हैं। सात सौ पिचहत्तर के आसपास आप लोगों के लिए वैकेंसी है। ऑल ओवर इंडिया से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिशियल साइट पे भी आप लोगों को मैं दिखा दूंगा। इसका जो लिंक है आप लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, सो that आप लोग जो है ईजिली इसके लिए अप्लाई कर सको। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो मल्टीपल आप लोगों को कैटेगरी दिख जाएगी, जिसमें ट्रेड भी आप लोगों के लिए अवेलेबल है। R N A C, electrician, plumber जैसी ट्रेड भी यहाँ पर अवेलेबल है, टेलर जैसी ट्रेड अवेलेबल है, जिससे आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ ट्रेड ऐसी है जिसके लिए वैकेंसीज नहीं आती है, तो सोचा कि इस पे जो है बच्चे अप्लाई कर पाएंगे और आगे जो है अपनी प्रिपरेशन इसके बेस पे कर पाएंगे। ये आप देख सकते हैं सात सौ पिचहत्तर वैकेंसी है टोटल। नीचे बढ़ते हैं, नीचे आप लोगों को जितनी जानकारी दे रखी है मैं दे सकता हूँ। ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई करेंगे, ऐसा नहीं है कि किसी पर्टिकुलर स्टेट के लिए या डिस्ट्रिक्ट के लिए ये वैकेंसी दे रखी है। यहाँ पर थोड़ी हायर लेवल की जो वैकेंसी है उस पर इतना फोकस नहीं करूँगा, जो इसमें आईटीआई वाले बच्चे अप्लाई कर पाएंगे, चाहे एक्सपीरियंस बेसिस की हो चाहे नॉन एक्सपीरियंस बेसिस की हो, उसके बारे में जानकारी आपको प्रोवाइड करूँगा। यहाँ पर थोड़ी डिफरेंट है। असिस्टेंट इंजीनियर सिविल, ये पाँच साल का एक्सपीरियंस वाली है। उसके बाद चीफ कैशियर, इसमें ग्रेजुएशन है लेकिन एक्सपीरियंस भी चाहिए। C S S D technician, ये B S C staff nurse वाली वैकेंसी है। डाइटिशियन थोड़ी डिफरेंट है। गैस ऑफिसर ये थोड़ी डिफरेंट है। Health educator different. Junior account officer, ये जो ग्रेजुएट इन कॉमर्स हैं, चाहे ऑनर्स से हो चाहे नॉर्मल हो, अप्लाई कर सकते हैं, बट टू साल का एक्सपीरियंस चाहिए। जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव जो ऑफिसर हैं उनको डिग्री चाहिए खाली, किसी भी कैटेगरी में हो, B A, B com, B S C apply कर सकते हैं, लेकिन प्रोफिशिएंसी कंप्यूटर में होने चाहिए। उसके बाद वार्डन की बात करें, ये थोड़ी डिफरेंट है, ग्रेजुएशन डिप्लोमा के लिए है। उसके बाद लाइब्रेरियन, लाइब्रेरियन वाली डिफरेंट है। मेडिकल रिकॉर्ड ऑफिसर, उसके बाद मेडिकल सोशल सर्विस ऑफिसर ग्रेड ये एमबीए से रिलेटेड है। उसके बाद मेडिकल सोशल वर्कर है, उसके बाद मल्टी रिहेबिलाइटेशन रिहेबिलाइजेशन, और उसके बाद जो है यहाँ पर ये भी थोड़ी बैचलर डिग्री वाली है। पर्सनल असिस्टेंट, डिफरेंट प्राइवेट जो सेक्रेटरी होते हैं थोड़ी डिफरेंट है। Programmer, data processing assistant BE BTech वालों के लिए। उसके बाद ये भी डिफरेंट है। पब्लिक हेल्थ नर्स ये बीएससी वालों के लिए है। रेडियोग्राफिक टेक्नीशियन, मैं आईटीआई पे ही ज़्यादा फोकस करूँगा, इसलिए आईटीआई की वैकेंसी पे मैं धीरे धीरे आप लोगों के लिए आ रहा हूँ। Senior Hindi officer master degree से रिलेटेड है, नर्सिंग से रिलेटेड है, TB and chest diseases health assistant BSc से रिलेटेड है। टेक्निकल ऑफिसर थोड़ी डिफरेंट है, इस पर भी इतना फोकस नहीं करूँगा। टेक्निकल ऑफिसर जो ऑप्थल होते हैं उसके लिए बीएससी से रिलेटेड। टेक्निकल ऑफिसर ये भी डिफरेंट है, टेक्निकल ऑफिसर ये भी डिफरेंट है। वोकेशनल काउंसलर, आर्टिस्ट मॉडलर जिसे बोला जाता है, उसके बाद ये भी डिफरेंट है। आ, उसके बाद इसमें एक्सपीरियंस चाहिए, कैशियर हो गई। उसके बाद कोडिंग क्लर्क ये जो है बीएससी से रिलेटेड है। डार्क रूम असिस्टेंट पोस्ट बहुत सारी है, मैं आईटीआई की आप लोगों के लिए ढूंढ रहा हूँ। अब आते हैं इस पर, यहाँ से आईटीआई का स्टार्ट होता है। 41 से देखो, यहाँ से थोड़ी मतलब आईटीआई वाले अप्लाई कर पाएंगे, नॉर्मल कैटेगरी के हैं उनके लिए भी बता देता हूँ। सबसे पहले ड्राइवर ऑर्डिनरी ग्रेड का टेंथ पास चाहिए, एलएमवी लाइट मोटर व्हीकल और हैवी मोटर व्हीकल का उसके पास कमर्शियल लाइसेंस होना चाहिए और दो साल का उसके पास ड्राइविंग कमर्शियल व्हीकल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इलेक्ट्रिशियन की बात करते हैं, इलेक्ट्रिशियन में टेंथ पास चाहिए, आईटीआई चाहिए, सिंपल आईटीआई और पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा है और साथ में एसटी और एलटी इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन से रिलेटेड चीज़ें मांगी गई है। गैस मैकेनिक जिसमें आप लोगों का टेन प्लस टू मांगा है और जो है यहाँ पर फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस मांगा है, तो इसके बेसिस पे ना आके यहाँ पर आ जाते हैं। ट्रेड सर्टिफिकेट और ITI diploma in mechanical engineering, mechanical engineering जैसे फिटर, टर्नर, मशीनिस्ट, वेल्डर जैसे बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। आप लोग जानते हैं बहुत सारे ट्रेड है मैकेनिकल ग्रुप में आती है, इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। With three years experience in medical gas pipeline system in a two hundred bedded hospital. उसके बाद यहाँ पर जो है हॉस्पिटल अटेंडेंट ग्रेड दसवीं पास चाहिए, सर्टिफिकेट कोर्स चाहिए in hospital service cess conducted by a recognise organisation, ये जो है आप लोगों का होना चाहिए। डिज़ायरेबल एक्सपीरियंस है यहाँ पे, एक्सपीरियंस कंपलसरी नहीं है। आगे बढ़ते हैं, जहाँ पर मुझे आईटीआई का दिखेगा आप लोगों को ज़रूर उसके बारे में मैं इन्फॉर्म करूँगा। आगे बढ़ते हैं, जूनियर वार्डन है ये, ग्रेजुएशन चाहिए, टू साल का एक्सपीरियंस। उसके बाद lab attendant grade ten plus two चाहिए और मैं डिप्लोमा चाहिए मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी में, ठीक है, इसमें एक्सपीरियंस कंपलसरी नहीं है। लैब टेक्नीशियन में देखते हैं टेन प्लस टू डिप्लोमा चाहिए मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी में, एक्सपीरियंस कंपलसरी नहीं है, बिना एक्सपीरियंस के भी अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद लाइब्रेरी अटेंडेंट ग्रेड के लिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे दसवीं पास चाहिए और experience of having worker work in library for at least two year, दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए लाइब्रेरी कैटेगरी में ही। उसके बाद लाइनमैन टेंथ टेंथ चाहिए आप लोगों को, आईटीआई चाहिए और दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है रिलेवेंट फील्ड में, ठीक है। यानी आईटीआई आप लोगों का इलेक्ट्रीशियन चल जाएगा, इलेक्ट्रीशियन वाले बच्चे इसमें अप्लाई कर पाएंगे। मैनीफोल्ड टेक्नीशियन, ये जो है आप लोगों का इसमें देखते हैं हम लोग, इस पे नहीं जाएंगे, इस पर आते हैं। इसके ट्रेड सर्टिफिकेट और ITI diploma in mechanical engineering, जिसके बारे में बता चुका हूँ, पाँच साल का एक्सपीरियंस आप लोगों से मांगा है। Manifold room attendant ten plus two with science from a recognise board, three years का एक्सपीरियंस मांगा है। उसके बाद आर एन ए सी पे आते हैं, आर एन ए सी वाले बच्चे इसमें अप्लाई कर पाएंगे, दसवीं पास चाहिए, आईटीआई चाहिए आर एन ए सी में आप लोगों को मिनिमम वन ईयर का। उसके बाद दो दो साल का आप लोगों के पास एक्सपीरियंस होना चाहिए एयर कंडीशनिंग में, इसमें बच्चे अप्लाई कर पाएंगे। I know, क्योंकि बहुत सारे बच्चे एक्सपीरियंस लेके बैठे हुए हैं। ध्यान रखना अप्रेंटिस को एज ए एक्सपीरियंस कैलकुलेट नहीं करेंगे। एज सब कुछ यहाँ पे मेंशन है, एक बार नोटिफिकेशन पे नज़र मार लेना, मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा। मैकेनिक ई एन एम वाली जो वैकेंसी है इसमें टेंथ चाहिए, आईटीआई सर्टिफिकेट चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में। उसके बाद दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए minimum. Medical record technician BSc से रिलेटेड है। ऑफिस अटेंडेंट के लिए ये वाली मैं वैकेंसी बोल रहा था, इसमें बच्चे अप्लाई कर पाएंगे टेंथ के बेस पे या आईटीआई के बेस पे। इसमें आईटीआई की कोई सी भी ट्रेड चल जाएगी, लेकिन यहाँ पर जो है ध्यान रखना ऑफिस अटेंडेंट की पोस्ट है। एज तीस साल से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। ऑपरेटर ई एन एम यानी लिफ्ट ऑपरेटर की वैकेंसी है, टेंथ चाहिए, आईटीआई चाहिए रिलीवेंट ट्रेड में यानी लिफ्ट ऑपरेटर में। इसकी भी आईटीआई होती है मल्टीपल स्टेट्स में, चाहे वो प्राइवेट से हो गवर्नमेंट से हो, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। ये फेरा केमिस्ट की है। आगे बढ़ते हैं, ये भी फेरा केमिस्ट की है। प्लम्बर, प्लम्बर की बात करते हैं, आईटीआई चाहिए, डिप्लोमा सर्टिफिकेट इसी ट्रेड में और साथ में पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए और साथ में आप लोगों के पास ये एक्सपीरियंस होना चाहिए। पाँच साल का एक्सपीरियंस आपके पास है तो प्लम्बर से अप्लाई कर पाएंगे। पंप ऑपरेटर में बात करें तो आपके पास आईटीआई होना चाहिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग ट्रेड में तीन साल के एक्सपीरियंस के साथ, ठीक है। वही सेम कंडीशन दो सौ बेड वाले हॉस्पिटल में। उसके बाद रिसेप्शनिस्ट, इस पे फोकस नहीं कर रहा, आगे बढ़ते हैं। जो जो ट्रेड दिख रही है आप लोगों को मैं बताता जा रहा हूँ। एक टेलर की भी मैंने देखी है, उसके बारे में भी बात करूँगा। सोशल वर्कर के लिए टेन प्लस टू चाहिए और आठ साल का एक्सपीरियंस मांगा है, एज आप लोग देख लें। स्टेनोग्राफर अठारह से सत्ताईस साल एज मांगी है, बारहवीं पास इसमें मांगा हुआ है और स्किल टेस्ट नॉर्म्स कुछ दिए हुए हैं, इस पर देख लेना। और एक्सपीरियंस या कोई एक्सीलेंट कमांड जो है वो डिज़ायरेबल है, कोई कंपलसरी इसमें नहीं मांगा है। स्टोर कीपर की बात करें, ग्रेजुएशन चाहिए, ग्रेजुएशन के बेस पे आप अप्लाई कर पाएंगे, लेकिन साथ में एक साल का experience. Store attendant grade second की वैकेंसी है, इसमें भी टेंथ या आईटीआई के बेस पे आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। टेलर, इसकी मैं बात कर रहा था, बहुत सारी लड़कियाँ ऐसी है जो टेलर से आईटीआई कर चुकी हैं और उनके लिए वैकेंसी नहीं है, तो वो टेंथ प्लस आईटीआई के बेस पे अपनी टेलर ट्रेड से अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी प्रकार का एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, ये डिज़ायरेबल है आप लोगों का। वायरमैन की बात करें, टेंथ चाहिए, आईटीआई इलेक्ट्रीशियन में मांगा, ध्यान रखना वायरमैन में नहीं मांगा। Electrical workman certificate of competency, उसके बाद practice experience of five years आपके पास होना चाहिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से। ये कट ऑफ डेट है कुछ, इस पर आप लोग एक बार नज़र मार लेना। मैंने स्टार्टिंग में ही आप लोगों को बता दिया था कि फ़ी बहुत ज़्यादा है, मैं खुद शॉक्ड हुआ इसकी फ़ी को देखकर। इसी की वजह से बहुत बड़ी संख्या ऐसी है जो इसमें अप्लाई नहीं कर पाएगी। तीन हज़ार रुपये कौन सा डिपार्टमेंट है जो आईटीआई वाले बच्चों से फ़ी माँगता है, आप कंडीशन देख सकते हैं। चौबीस सौ रुपये S C S T E W S से मांगी हुई है। यहाँ पर सीधा सीधा एजेंडा इनका दिख रहा है कि बच्चों से फ़ी लेके कुछ बच्चों को वैकेंसी दे दें और बड़ी मात्रा में जो है फ़ी के माध्यम से उनसे पैसा कलेक्ट कर लें। मेरी नज़र में तो यही इनकी मंशा है, जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है, क्योंकि इतनी ज़्यादा फ़ी मैंने आज तक देखी नहीं है कि कोई डिपार्टमेंट रख रहा हो बच्चों के लिए। पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए मैं जानता हूँ कोई फ़ी नहीं है, लेकिन इसमें बहुत कम मात्रा में बच्चे फॉर्म फिल करते हैं। अगर फॉर्म की बात करें तो ऑफिशियल साइट का मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप लोग एक बार जाके नज़र मार लेना। ये जो है कुछ और क्राइटेरिया है इनके एग्ज़ाम का पैटर्न। अगर आप लोग इसके लिए अप्लाई कर रहे हो प्लीज़ मुझे एक बार रिकमेंड ज़रूर करना कि मैं अप्लाई कर रहा हूँ, फिर मैं आगे की चीज़ें इसमें आपको बताता हूँ। ये इनकी Official Website है जिस पर आप लोगों को सारी जानकारी अच्छे तरीके से मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं। एम्स आप लोग वैसे जानते ही हैं कितना रेप्यूटेड हॉस्पिटल है। अगर नौकरी आप लोगों की लगती है तो बहुत ही एक बहुत बड़ा अवसर आप लोगों को समझे कि वहाँ पर मिलता है। इसी वजह से ये वैकेंसी को लाने का मकसद था। लेकिन एक बात फ़ी की जो आ गई यहाँ पर, उसकी वजह से मुझे थोड़ा सा डर लगा। यहाँ पर ये ग्रुप बी और ग्रुप सी की वैकेंसी है ऊपर की साइड पे, इस पर देख लेना। मैं आप लोगों को लिंक दे दूंगा ऑफिशियल साइट का भी, अप्लाई करने का भी इसी के अंदर है। इस पर क्लिक करेंगे आप लोग ग्रुप बी और सी की वैकेंसी पर, आप लोगों को जो है यहाँ पर चीज़ें दिख जाएगी। मेरी तरफ से इतनी ही जानकारी थी आप लोगों के लिए, मैंने आप लोगों को जानकारी दे दी है। कोई और समस्या आप लोगों को आती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करना, मैं पूरी कोशिश करूंगा आप लोगों की समस्या का समाधान करने के लिए। बी आर सी से रिलेटेड आप लोगों की बहुत सारी दिक्कतें आ रही है तो एक एक करके आप लोग कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना। कोई समस्या आएगी तो मैं ज़रूर रिजॉल्व करूंगा। जो मशीनिस्ट और टर्नर वाला पार्ट था, आशा करता हूँ आप लोगों को टेलीग्राम से मिल गया होगा, मैंने वो बच्चों को प्रोवाइड कर दिया है। अगर अभी भी आप लोगों को नहीं मिला है तो एक बार कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर इन्फॉर्म करना। धन्यवाद।